Hello everyone and welcome back. So इस पार्ट की स्टार्टिंग सबसे पहले हमारी ड्रामा की फीमेल लीड वेंड्रा से होती है। जैसे उसके शूज़ मार्केट में आते हैं, कस्टमर्स के रिव्यू से काफ़ी प्रेस करते हैं बिकॉज उसके शूज़ की क्वालिटी बाकी शूज़ के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी होती है और जल्दी ही उसके शूज़ फेमस होना स्टार्ट हो जाते हैं। और देखते ही देखते लोग उसके शूज़ को दरअसल वॉनली से कंपेयर करने लगते हैं। वॉनली दरअसल वैन राव के डैड की शूज़ कंपनी रहती है जो कि काफ़ी बड़ी है, मतलब पॉलीमोडा के अकॉर्डिंग तो काफ़ी बड़ी है। यहाँ पर वैन राव की मॉम काफ़ी ज़्यादा खुश होती हैं कि फाइनली वैन राव वैन राव अपना काम करना स्टार्ट कर दिया है और वो जल्दी फेमस भी हो रही है। लेकिन उसके डैड इतने ज़्यादा खुश नहीं रहते, वो अभी भी चाहते हैं कि वैन राव उनके पास दोबारा आ जाए और उसके बाद वो दरअसल वानली को संभाले बिकॉज पॉलीमोडा में उसके लिए काम ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। आफ्टर दैट वैन राव अपनी मॉम को विजिट करने के लिए जाती है। यहाँ पर उसकी मॉम उसके लिए हैप्पी भी होती हैं और उसके बाद उसे एक बहुत ही सुंदर लग्जरी बैग गिफ्ट करती हैं। ऐसी उसकी लिटिल सिस्टर दरअसल हॉल में एंटर करती है और उसके बाद वो नोटिस करती है कि आखिर ये बैग वैन राव के पास क्या कर रहा है और इसके बाद वो उनके पास जाती है और कहती है कि नाइस बैग। इसके बाद ही वो ऊपर चली जाती है। तभी यहाँ पर वैन राव उस बैग को खींचने लगती है बिकॉज उसकी मॉम ये बैग अब दरअसल उसकी लिटिल सिस्टर जाओ जियांग को देने वाली है। तभी यहाँ पर उसकी मॉम ये बैग लेकर दरअसल जाओ जियांग के पास जाती हैं और उसे बैग दे देती हैं। यहाँ पर हम जियांग के पास देखते हैं जिसके पास सेम बैग पहले से ही होता है, लेकिन फिर भी उसने इस बैग को ले ही लिया। दरअसल हम बात करें तो जियांग हर वो चीज़ चाहती है जो कि जो कि वैन राव को बिलोंग करती है, इसीलिए वैन राव और जियांग में कभी भी बनती नहीं है। यहाँ पर वैन राव इस बात से काफ़ी अपसेट हो जाती है। पर हम लियांग को देखते हैं जो कि वैन राव को दरअसल अपने साथ ले जाता है और उसके बाद उसे सेम ब्रांड के दरअसल तीन तीन बैग गिफ्ट करता है। यहाँ पर वैन राव काफ़ी ज़्यादा खुश जाती है। तभी लियांग कहता है कि उसने उसका मोबाइल स्क्रीन चेक किया था, उसे पता था कि उसे बैग चाहिए। तभी यहाँ पर वैन राव उसे थैंक यू बोलती है और कहती है कि तुम हमेशा कैसे जान लेते हो कि मुझे क्या चाहिए। यहाँ पर लियांग कहता है कि don't worry, I am your husband, so मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं तुम्हें खुश रखूँ। So now what we say, just too good husband. और इसके बाद वैन राव को पता था कि जियांग ऐसे तो मानने वाली है नहीं और क्या पता उसे जैसे ही पता चलेगा कि वैन राव का एक हस्बैंड भी है वो उसे भी छीनने की कोशिश करे। हाँ ये हो सकता है। जियांग काफ़ी ज़्यादा स्कीमिंग है और उससे जीतना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तभी उसकी फ्रेंड कहती है कि तुम्हें लगता है कि जियांग दरअसल लियांग को अप्रोच करेगी। तभी यहाँ पर वैन राव कहती है कि ऑफ कोर्स वो ऐसी ही है। हम इसके एग्जैक्टली अपोजिट जियांग और लियांग को देखते हैं जो कि दरअसल एक ही सेरेमनी अटेंड करते हैं। और यहाँ पर जैसे ही जाओ जियांग लियांग को नोटिस करती है तो उसे लियांग पसंद आ जाता है और she got really interested in him at the very first sight. इसके बाद वो लियांग के बारे में जानने की कोशिश करती है और जैसे ही वैन राव को पता चलता है कि इन दोनों ने सेम ही सेरेमनी अटेंड की है तो इसके बाद वो परेशान हो जाती है और कहती है कि नो, जियांग के साथ मैं कुछ भी शेयर कर सकती हूँ और वो मेरा कुछ भी ले सकती है, बट नॉट लियांग। मैं लियांग को कभी भी शेयर या फिर उसे देने वाली नहीं हूँ।
And for making very clear to Jiang. इसके बाद वेन राव अपने पैतरे आजमाती है और इसके बाद बाद वो हर टाइम के जो फोटोज़ हैं वो दरअसल सोशल मीडिया पे अपलोड करना स्टार्ट कर देती है। भले ही वो डिनर पर जाएँ, उसके बाद फिशिंग करने के लिए जाएँ, कहीं पर भी जाएँ, पर वेन राव हर मोमेंट की फ़ोटो अपलोड करती है। और इसके बाद यहाँ पर लियांग भी उसका साथ देता है, भले ही भले ही वो इस बात से इतना भी अनॉय हो रहा होता है बिकॉज़ उसे ये चीज़ें पसंद नहीं है कि हम सोशल मीडिया पे ज़्यादा शो ऑफ करें। बिकॉज़ अगर रियल लाइफ में प्यार नहीं है तो सोशल मीडिया पे दिखाकर थोड़ी ना घंटा होने वाला है। लेकिन वेन राव तो वेन राव है और वो वेन राव को मना भी नहीं कर सकता। यहाँ पर वेन राव हर मोमेंट की फोटो क्लिक करती है और उसके बाद सोशल मीडिया पे अपलोड करती है ताकि जियांग अच्छे से देख ले कि लियांग उससे ही बिलोंग करता है। इसके बाद इन चीज़ों को और भी ज़्यादा पॉपुलर बनाने के लिए वेडिंग रिंग खोने का नाटक करती है और उसके बाद बैक साइड में वीडियो बनाने लगती है कि कैसे लियांग उसकी वेडिंग रिंग ढूंढने के लिए परेशान हो रहा होता है। दरअसल लियांग को पता नहीं था कि ऐसा कुछ हो रहा है, वो दरअसल फिर भी ढूंढ रहा होता है बिकॉज ये उनकी बिकॉज ये उनकी इंगेजमेंट रिंग थी तो ये काफ़ी ज़्यादा प्रीशियस वैसे भी थी। वेन राव नोटिस करती है कि काफ़ी टाइम हो गया है और लियांग को अब रिंग मिल जानी चाहिए। उसके बाद वो खुद से जाकर उस रिंग को ग्राउंड पर रख देती है और कहती है कि ओह ये हनी इट्स हियर. इसके बाद लियांग उस रिंग को उठाता है और अगले ही दिन दिखता है कि ये वीडियो दरअसल बहुत ही ज़्यादा वायरल हो चुकी होती है। यहाँ पर वो वेन राव से कहता है कि ये क्या है, तभी वेन राव कहती है कि इट्स जस्ट ए मोमेंट जो कि मैं शेयर करना चाहती हूँ सभी लोगों से कि तुम मुझसे कितना प्यार करते हो। तभी यहाँ पर लियांग कहता है कि मेरा प्यार किसी को दिखाने के लिए नहीं है, वो सिर्फ तुम्हारे लिए है। तभी यहाँ पर वेन राव कहती है कि एग्जैक्टली, लेकिन लोगों को यकीन नहीं होता कि यू रियली लव मी, इसीलिए। और इसके बाद भी वेन राव कहाँ रुकने वाली थी, वो दरअसल लियांग को ज़बरदस्ती बिजनेस ट्रिप पर भेज देती है और उसके बाद अपने घर पर दरअसल लाइव शो करती है, काफ़ी शो ऑफ करती है और इसके बाद काफ़ी सारे गिफ्ट्स हैं और लाइव शो पर दिखाती है कि उसके हस्बैंड ने उसे सारे सारे गिफ्ट किए हैं। उसका लाइव शो ही पूरी लाइफ से भर जाता है, वो हर चीज़ में झूठ बोलती है पर अच्छा दिखाने के लिए झूठ भी उसके लिए काफ़ी सही था। और हम देखते हैं कि लियांग दरअसल उसी दिन ट्रिप से वापस भी आ जाता है और जैसे ही वो देखता है कि आखिर यहाँ पर क्या चल रहा है, वेन राव को देखते हैं जो कि सेम टाइम पर दरअसल उन लेटर्स को पढ़ रही होती है जो कि दरअसल लियांग ने उसके लिए लिखे थे। दरअसल लियांग ने उसके लिए कुछ भी नहीं लिखा हुआ था, ये सिर्फ और सिर्फ उसकी दिमाग की उपज है। लाइव शो में जो उसे रिकॉर्ड कर रहा होता है वो दरअसल लियांग से कहता है कि मोमेंट को और भी ज़्यादा प्रीशियस बनाने के लिए क्या आप ये लेटर अपनी वाइफ के लिए रीड करेंगे। यहाँ पर वेन राव परेशान होती है और कहती है कि अब वो क्या करे बिकॉज शी इज़ डूम्ड, उसने सबको झूठ बोला है और दोबारा से झूठ बोला है और हर बार झूठ बोला है। यहाँ पर लियांग उसका साथ देता है बिकॉज वो वेन राव को एम्बेरस करना नहीं चाहता था। इसके बाद वो लेटर रीड करता है और कहता है कि अच्छा तो ये मैंने लिखे हैं, मुझे भी नहीं पता था। तभी वेन राव कहती है कि चुप करो ना, मुझे बाद में डांट लेना, but please for the moment cooperate. यहाँ पर लियांग उसके साथ बहुत कोऑपरेट करता है और आफ्टर दैट दोनों कुकिंग भी करते हैं और वेन राव अपनी गंदी कुकिंग के साथ उस जूस को भी पी लेती है बिकॉज ये उसे पीना ही पड़ेगा। आफ्टर दैट वेन राव के इतने इतने सारे झूठ के बाद लियांग एकदम परेशान हो जाता है और उसके बाद उसके कंपनी के मेंबर्स उसे सजेस्ट करते हैं कि आपको अपनी वाइफ को सबक सिखाना है तो आपको वही करना होगा जो कि वेन राव करती आई है। तभी लियांग कहता है कि क्या, यहाँ पर बताते हैं कि जस्ट लेट सी. उसके बाद जैसे ही वेंड्रा कंपनी में एंटर करती है तो वो देखती है कि दरअसल इसमें काफ़ी ज़्यादा भगदड़ मची हुई है। उसे पूछने में पता चलता है कि कंपनी की जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो ठीक नहीं है और इसके बाद लियांग इससे काफ़ी ज़्यादा अपसेट है। यहाँ पर वेंड्रा भी परेशान हो जाती है और इसके बाद वो लियांग को हक करती है और कहती है कि तुम चिंता मत करो, हम दोनों ही इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर लेंगे, मुझसे जो भी हेल्प हो सकेगी मैं करूँगी, ओके सो डोंट वरी, हम दोनों एक साथ मिलकर ये सब कुछ ठीक कर लेंगे। यहाँ पर लियांग काफ़ी ज़्यादा गिल्टी फील कर रहा होता है बिकॉज उसने पहली बार वेनराव से झूठ बोला था, जबकि वेनराव के लिए तो ये आम बात है, लेकिन फिर भी वो वेनराव को करने देता है जो कुछ भी करना चाहती है। और उसके बाद वेनराव अपने घर पर जाती है और अपनी सारी जो महंगी महंगी ड्रेसेस हैं और अपने बैग का कलेक्शन उसे सेल करने लगती है ताकि वो कुछ पैसे कमा पाए। यहाँ पर लियांग काफ़ी ज़्यादा गिल्टी फील कर रहा होता है और कहता है कि और कहता है कि हाँ नहीं तुम्हें ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। तभी वेनराव कहती है कि इट्स ओके. तभी यहाँ पर लियांग कहता है कि ये तो world wide limited edition bag है ना, ये तुम्हें दोबारा नहीं मिलेगा, भले ही तुम कितना भी उसे सर्च करो। तभी यहाँ पर वेंडा कहती है कि हाँ तुमने सही बोला, लेकिन फिर भी तुम्हारे लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ, इट्स ओके, लेकिन मैं इसे लास्ट में सेल करूँगी। यहाँ पर लियांग और भी ज़्यादा गिल्टी फील करता है कि अब वो क्या करे, उसे इतना भी आगे नहीं जाना चाहिए था। इसके बाद वो इसके बाद अपनी कंपनी में कॉल करता है और कहता है कि जो भी वेंडा अभी सेल करेगी उसे जल्दी से खरीद लेना। यहाँ पर वेंडा अपने शूज़ डिज़ाइन को भी दरअसल सेल करने के लिए तैयार हो जाती है बिकॉज एक डिज़ाइनर के लिए उसके शूज़ काफ़ी कॉन्फिडेंशियल रहते हैं मार्केट में आने से पहले, पर वो लियांग के लिए ये सब करने के लिए भी तैयार हो जाती है। और इसके बाद शू दरअसल वेनराव को अप्रोच करता है कि मैंने सुना है कि तुम अपने शू डिज़ाइन बेचने वाली हो। तभी यहाँ पर वेनराव कहती है एग्जैक्टली बिकॉज शुनमे की जो कंडीशन है वो ठीक नहीं है। यहाँ पर शू कहता है कि जहाँ तक मुझे पता है तुम ऐसी वुमेन हो जो कि ऐसी कंडीशन में आने के बाद दरअसल जल्दी अपने हस्बैंड से डिवोर्स फाइल कर देती है, फिर तुम्हें इस बार क्या हुआ है? तभी यहाँ पर वेनराव कहती है कि शट अप, मैं और लियांग दूसरे से सच्चा प्यार करते हैं, हमारे लिए ये चीज़ें ज़्यादा मैटर नहीं करती। यहाँ पर शू अनॉय हो रहा होता है बिकॉज वैन राव ने उसे जैसे तरीके से छोड़ा था और उसके बाद उसे लियांग को भी वैसे ही छोड़ना चाहिए, उसके हिसाब से उसे इतना ज़्यादा लवी डवी होना भी नहीं चाहिए। यहाँ पे वैन राव कहती है कि अपने काम से काम रखो। तभी शू उसे सच्चाई बताता है कि दरअसल जहाँ तक मुझे पता है कि शुनमे की कंडीशन काफ़ी ज़्यादा अच्छी है और वो काफ़ी पॉपुलर भी चल रही है, तो उसमें कोई फाइनेंशियल कंडीशन बेकार होने की नौबत तो कभी आ भी नहीं सकती। सो तुम्हारे लिए मैं तुम्हें बता देता हूँ कि लियांग तुम्हें फूल बना रहा है, जैसा कि तुम हर बार उसे बनाती होगी, सो ये तुम्हारे लिए बिल्कुल सही है। यहाँ पर जैसे ही वैना को पता चलता है कि ये सब झूठ है और उसके बाद वो कहती है कि लियांग अब मैं तुम्हें बताती हूँ कि आखिर झूठ बोला कैसे जाता है, मैं तुम्हें इतना गिल्टी फील करवाऊंगी कि तुम मुझसे कभी भी झूठ नहीं बोलोगे। पता चलने के बाद भी वो इस झूठ को जारी रखती है और उसके बाद अपने शूज़ डिज़ाइन को भी सेल कर देती है। यहाँ पर लियांग यहाँ पर लियांग गिल्टी होता जा रहा था और उसके बाद वो इसके नीचे दबता जा रहा था कि आखिर वो क्या कर रहा है। वो अपनी वाइफ के साथ इतना बुरा नहीं कर सकता बिकॉज उसका फ्यूचर भी उसके लिए मायने रखता है। ऐसे ही वो बार में काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस बैठा हुआ था, तभी शू से अप्रोच करता है और कहता है कि वैन राव को सब कुछ पता है। तभी यहाँ पर लियांग कहता है कि उसे सब कुछ पता है, तभी शू कहता है कि क्यों, तो वेनराव ने तुम्हें बताया नहीं? ओ दरअसल वेनराव ना हमेशा से ऐसी है, वो कभी भी अपने झूठ किसी को नहीं बताती। अगर पता चल भी जाता है तो उन्हें इतनी अच्छे तरीके से छुपाती है कि तुम पता ही नहीं लगा पाओगे कि वो झूठ बोल रही है या फिर सच। फिर जियांग भी उस क्लब में रहती है और इसके बाद वो शू को देखती है जो कि लियांग से क्लोज दिख रहा होता है। इसके बाद वो शू को अप्रोच करती है, तभी शू कहता है कि sorry but I am not interested. बस जियांग अनॉय होती है और कहती है कि इसकी हिम्मत कैसे हुई मुझसे ऐसा कुछ कहने की। उसके बाद लियांग वेनराव से सॉरी बोलता है और वेनराव भी उसे डबल सॉरी बोलती है बिकॉज इन दोनों ने ही अपनी गलती एक्सेप्ट कर ली होती है। लेकिन फिर भी वेनराव सारी चीज़ें क्लियर करने के लिए जब लियांग के पास आती है तभी लियांग उससे कहता है कि गेट आउट। जैसे ही वेनराव ये दो वर्ड सुनती है तो ये दो वर्ड उसे बहुत ही ज़्यादा हर्ट कर जाते हैं। इसके बाद वो लियांग का घर छोड़कर अपने वापस उसी घर में चली जाती है। यहाँ पर लियांग दरअसल फ़ोन कॉल पर बात कर रहा था और अपने किसी काम से गेट आउट बोल रहा था, ना कि वेनराव से। यहाँ पर वेनराव अपने घर पर जाती है और काफ़ी ज़्यादा बुरा फील करती है कि जो कुछ भी हुआ वो सही नहीं है और लियांग चाहता है कि वो सब कुछ सच बोले, तो ठीक है यही सही। इसके बाद वो लाइव शो करती है और सभी को दरअसल भी वेंड्रेला वाली लाइफ दिखाती है जिसमें वो काफ़ी ज़्यादा पुअर है और उसकी फाइनेंशियल कंडीशन ठीक नहीं है। यहाँ पर लाइव शो पर लोग उसे पहले तो गुस्सा होते हैं, पर जैसे ही वेंडा उसे सारी चीज़ें क्लियर करती है कि उसे बस सच्चा प्यार चाहिए था, लेकिन बिना पैसे के उसे प्यार नहीं मिल सकता, ये उसने सोच लिया था। लेकिन हाँ, एक इंसान है जो कि उसे इन सारी सिचुएशन के साथ भी प्यार करता है। So it's really good. यहाँ पर सभी लोग उसे काफ़ी ज़्यादा प्रेज करते हैं कि वेनराव के पास इतनी हिम्मत तो है कि वो सबको सच बोल सकती है। यहाँ पर हम लियांग को देखते हैं जो कि इस लाइव शो को देखकर अपने आप में बुरा फील कर रहा होता है और जैसे ही लियांग वेनराव को कॉल करता है, वेनराव कहती है कि गेट लॉस्ट। सो इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे एंड हो जाता है। Thank you so much guys for watching.